नमस्ते दोस्तों, मैं सत्यजीत गायकवाड़ लेकर आया हूँ आपके लिए एक और नई वीडियो class 10th mathematics के लिए। आज का हमारा चैप्टर है Linear Equations in Two Variables, जिसमें हम देखने वाले हैं Practice Set 1.3। ये video Linear Equations in Two Variables की पार्ट 3 है। इसके पहले अगर आपने पार्ट 2 और पार्ट 1 नहीं देखी तो जल्दी से जाकर वो दोनों वीडियोस देख लीजिए और बाद में इस वीडियो पर आइए। आज का हमारा टॉपिक है Cramer's Rule. तो Cramer's Rule क्या होता है, क्रैमर्स मेथड क्या होता है, ये आज हम सीखने वाले हैं। मगर लीनियर इक्वेशन अगर सॉल्व करना है तो Cramer's Rule यूज़ करके हम वो कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, India's first social e learning platform Noon Academy is here for you. Noon Academy है, क्या है नून एकेडमी? क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक पूरी की पूरी वीडियोस, पूरी की पूरी क्लासेस आपको यहाँ पर फ्री में कर-, करने को मिलेगी, जहाँ पर आपको मिलेंगे daily live classes, daily free live classes till the exams are done, free notes at the end of class, MCQ preparatory sessions भी होंगे आपके, M S C E T, NEET और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जो है उसकी क्लास 12 के स्टूडेंट्स के लिए गाइडेंस भी वहाँ पर की जाएगी। उसके बाद अनलिमिटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे और ये पूरी की पूरी बातें आपको मिलने वाली है बिल्कुल फ्री। तो देर ना करिए, जल्दी से जाइए और डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से नून नून एकेडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और पूरी लाइव क्लासेस का मजा लीजिए। तो चलिए आज की हमारी वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम देखने वाले हैं Cramer's Rule. उससे पहले हम देखेंगे डिटर्मिनेंट क्या होता है, क्योंकि डिटर्मिनेंट अगर हमें समझ में आ गया तो Cramer's Rule हमें समझना ज़्यादा मुश्किल नहीं जाएगा। डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट क्या होता है, देखिए यहाँ पर है A B C D is a determinant, this is a determinant. ये क्या है, डिटर्मिनेंट है, जिसमें A comma B and C comma D are the rows, ये दोनों दो रो है और यहाँ पर दो A C B D are those two columns. Degree of this determinant is 2 because there are two elements in each column and each, uh, row. Okay, there are two elements in each column and two elements in each row. मतलब कि सीधा अगर देखेंगे तो दो दो एलिमेंट दिखेंगे और अगर आड़ा भी आपने देख लिया तो यहाँ पर भी आपको दो दो एलिमेंट देखने को मिलेंगे। तो इसे इसीलिए इसी वजह से इस डिटर्मिनेंट की डिग्री क्या है, इसकी डिग्री है 2। What is the degree of the determinant? The degree is 2। तो ये, ये जो डिटर्मिनेंट है, ये डिटर्मिनेंट हमें सॉल्व कैसे करना है ये अब हम देखेंगे। तो ये देखिए इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करना है। Determinant A C B D ये जो है, तो इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करना है, वैल्यू फाइंड आउट करना है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कैसा, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन मतलब A into D A D, और उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करके माइनस बी इंटू सी, मतलब A D minus B C. ये ऐसे करके हमें ये डिटर्मिनेंट सॉल्व करना है। सपोज हमने क्या किया, यहाँ पर क्या किया, ए इंटू डी, पहली वैल्यू हमेशा यही होनी चाहिए, फर्स्ट ऑफ ऑल किसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे हम, ए मल्टीप्लाइड बाय डी। उसके बाद में सब्ट्रैक्ट करेंगे, उसमें से क्या करेंगे, subtract B into C subtract करेंगे और इसे सॉल्व करने के बाद में हमें इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू मिल जाएगी, यहाँ पर ऐसी वैल्यू मिल जाएगी। तो डिटर्मिनेंट एक ऐसा ऐसी थिंग है जहाँ पर हम डिटर्मिनेंट अगर ध्यान में आ गया, समझ में आ गया, तो हमें Cramer's Rule समझना कोई भी मुश्किल बात नहीं है। डिटर्मिनेंट पे ही पूरा का पूरा Cramer's Rule डिपेंड है। तो चलिए फिलहाल तो थोड़े डिटर्मिनेंट ही सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है कि जहाँ पर हमें ये डिटर्मिनेंट सॉल्व करना है। क्या डिटर्मिनेंट? थ्री फोर टू फाइव, ये एफ डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स है। थ्री फोर पहले कॉलम में और टू फाइव दूसरे कॉलम में। उसके बाद में हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। किसका, ये दोनों का। ये दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मतलब क्या होगा, three into five, three into in box, यहाँ पर क्या होगा फाइव, और उसके बाद में किसका मल्टीप्लिकेशन, इन दोनों का, मतलब two into four, two into four. Okay, तो पहली वैल्यू क्या है, three into five, five three ज़ा fifteen and four two ज़ा eight, fifteen minus eight, what is the answer? Yes, the answer is seven. तो ऐसे करके हम डिटर्मिनेंट सॉल्व कर सकते हैं। एकदम इजी मेथड है, इजी वे से हम ये सॉल्व कर सकते हैं। और आगे भी जो Cramer's Rule हम देखने वाले हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला है, इसीलिए वीडियो को पूरा देखें और पूरा देखने के बाद में ही वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिए। तो जैसे कि हमने देखा कि हमने डिटर्मिनेंट कैसे सॉल्व करना है, तो ऐसे ही आगे हम कुछ और डिटर्मिनेंट सॉल्व करेंगे जो कि ये अपने स्क्रीन पे है। देखिए यहाँ पर पहला डिटर्मिनेंट क्या है, क्या है पहला डिटर्मिनेंट? पहला है माइनस वन टू पहले कॉलम में, सेवन एंड फोर दूसरे कॉलम में। तो इसे हम सॉल्व कैसे करेंगे, सॉल्व करेंगे इस कुछ इस तरह से, is equal to cross multiplication minus one into four, क्या करेंगे हम, माइनस वन मल्टीप्लाइड बाय फोर, उसके बाद माइनस सब्ट्रैक्ट करेंगे इन दोनों को, seven into two, seven into two, तो क्या होगा इसका result, minus one into four minus four minus seven into two minus fourteen, that is equal to minus eighteen. What is the value of this determinant? What is the value of this determinant? Minus eighteen. ये क्या हुई इस पहले डिटर्मिनेंट की वैल्यू। कुछ उसी प्रकार हम सेकंड डिटर्मिनेंट सॉल्व करेंगे। क्या है उसमें, five minus seven three and zero, बिल्कुल कुछ इसी प्रकार five and zero multiply five by zero, five into zero minus कुछ इस प्रकार थ्री मल्टीप्लाई बाय माइनस सेवन। तो यहाँ पर एक चीज गौर करने वाली, five into zero zero and minus minus multiplied that becomes plus three seven ज़ा ट्वेंटी वन।
that is equal to 21। तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, 21। ओके, एंड देन फाइनली हम तीसरा डिटर्मिनेंट सॉल्व करेंगे, जो कि दिखने में थोड़ा सा हार्ड लगेगा आपको। दिखने में ये डिटर्मिनेंट क्या लगेगा, थोड़ा सा हार्ड लगेगा, लेकिन जितना दिखने में हार्ड है उतना सॉल्व करने में हार्ड नहीं है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। डिटर्मिनेंट क्या है, three by seven, sorry seven by three and three by two. Second column five by three and one by two. Same method है अपनी। क्या है मेथड? मेथड है मल्टीप्लीकेशन। मल्टीप्लीकेशन किनका करना है, seven by three multiplied by one by two, seven by three multiplied by one by two, और उसमें से सब्ट्रैक्शन किसका करना है, five by three multiplied by three by two. Okay, got it. और यहाँ पर अगर आपने ध्यान में दिया तो seven multiplied by one, seven one ज़ा सेवन, थ्री टू ज़ा सिक्स, सेवन बाय सिक्स इसका आंसर आ गया, माइनस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री टू ज़ा सिक्स। और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं बेस सिक्स है, डिनोमिनेटर सिक्स है, तो डिनोमिनेटर कॉमन ले लेंगे और उसके बाद में सेवन माइनस फिफ्टीन क्या आ जाएगा, seven minus fifteen that is equal to eight, that means eight by six. Eight by six what is answer, two से डिवाइड करेंगे दोनों को, टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा six. What is the value, the value of the determinant is four by three. तो जितना दिखने में आ, आ, मुश्किल था उतना ही सॉल्व करने में आसान था। यहाँ पर आपको ये छोटे छोटे एक बेसिक रूल्स जो है फ्रैक्शन के वो आपको मालूम होने चाहिए, तो जब आप इनकी मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन आसानी से कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार आपको एग्जाम में भी ये सॉल्व करने को आ सकता है, एक मार्क के लिए या दो दो मार्क के लिए, हार्डली ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं आएगा, ज़्यादा कर तो एक मार्क के लिए आएगा। जब आपके लिए डिटर्मिनेंट सॉल्व करना इतना ज़्यादा आसान है तो Cramer's Rule यूज़ करना भी उससे ज़्यादा आसान हो जाएगा। लेकिन कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखना है। हम क्या करेंगे, उन चीज़ों को यहाँ पर <clears throat> समझ भी लेंगे। Cramer's Rule, क्रैमर्स मेथड जो है, क्रैमर्स मेथड या Cramer's Rule जो है वो नीचे दी गई कुछ स्टेप्स को मिला के बनता है। वो कैसे क्या करने का है, फिर पहली स्टेप क्या है, what is the first step, write the given equation in the form of ax plus by is equal to c. What is the standard form, ax plus by equal to c. दोनों इक्वेशन को ऐसे लिख के लेना है, ax plus by is equal to c के फॉर्म में। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद करना है हमें डिटर्मिनेंट्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है। क्या करना है, वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट्स। डिटर्मिनेंट्स मतलब कौन से, पहला डिटर्मिनेंट है d, उसके बाद डी एक्स और उसके बाद डी वाई। ये तीनों डिटर्मिनेंट्स की वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। और उसके बाद फिर दो फार्मूलाज x और y की वैल्यूज हमें फाइंड करना है, x equal to d x by d और y equal to d y by d. ये दोनों वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद हमें x और y की वैल्यू मतलब सोल्यूशन, जो इक्वेशन का सोल्यूशन है वो हमें यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये पूरी की पूरी मेथड जो है क्रैमर्स मेथड, ये किसने फाइंड आउट की, किसने इस ये मेथड इन्वेंट करी है, तो ये देखिए ये भाई साहब है गैब्रियल क्रैमर। इन्होंने इस मेथड को सबसे पहले यूज़ किया था या सबसे पहले ढूंढ निकाला था। तो जब से लेकर अब तक हम क्रैमर्स मेथड यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए, अगर आपको ये सब स्टेप्स ध्यान में आ गई होंगी, ये तीनों स्टेप्स, तो अब हम एग्जाम्पल की तरफ बढ़ेंगे। तो क्या है एग्जाम्पल, क्या है देखिए आपके ये स्क्रीन पे एक एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ पर, solve the following simultaneous equations using Cramer's rule. अब क्या करना है हमें, यहाँ पर एक इक्वेशन दिया गया है, इक्वेशन है three x minus four y is equal to ten, standard form में ऑलरेडी मौजूद है तो कोई भी छेड़खानी करने की जरूरत नहीं है। दूसरा इक्वेशन है four x plus three y is equal to five. तो दोनों इक्वेशन क्या करेंगे हम, कंपेयर करेंगे। We have to find the values of A B C in both the equations. दोनों इक्वेशन में A B C, value of A B C find out करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो हम क्या करेंगे, comparing with both the equations, comparing with comparing with a one x plus b one y is equal to c one and a two x plus b two y is equal to c2. What is the value of a1, b1, c1? In equation first, a1, b1, c1. In equation second, a2, b2, c2. What are the values? देखिए यहाँ पर ये जो कोएफिशिएंट ऑफ x है उसे हम कहते हैं a1, x coefficient का, x का जो कोएफिशिएंट है उसे a1 कहेंगे। ये है b1 और यहाँ पर आ गया c1। Similarly a2, b2 और c2। ये देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार a1 is equal to three, b1 is equal to with sign b1 four, लेकिन माइनस फोर आएगा वहाँ पे, माइनस साइन होने के बावजूद होने की वजह से माइनस फोर, और c1 क्या आएगा, c1 is equal to ten. उसके बाद उसके बाद आएगा a2, a2 is equal to four, यहाँ पर b2, b2 आएगा, b2 is equal to three, और उसके बाद में c2, c2 is equal to क्या आएगा, फाइव। तो यहाँ पर पूरी की पूरी वैल्यूज फाइंड आउट करने के बाद आपको तीन टॉपिक मेनली आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। एक तो पहला डिटर्मिनेंट डी, पहले तो फाइंड आउट करना है हमें डी, सिंपल है, इसका फार्मूला याद रखेंगे ए वन ए टू और बी वन बी टू, ये दो कॉलम याद रखना है खाली। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद उसे सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, ए वन ए टू की वैल्यू पुट करेंगे three and four, B one B two की वैल्यू क्या है माइनस फोर एंड थ्री। उसके बाद उसे सॉल्व करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके, three into three, three multiplied by three minus minus four multiplied by four, that is equal to three into three nine, minus minus plus four into four sixteen plus sixteen, that is equal to twenty five. What is the value of d, d equal to twenty five. Easy था, एकदम ईजी था। उसके बाद उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम फाइंड आउट करेंगे वैल्यू, दूसरी किसकी वैल्यू है, दूसरी वैल्यू फाइंड आउट करना है हमें dx। dx equal to क्या है, देखो तो dx जब हम वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, जब वेरिएबल जो है x उसके जो कोएफिशिएंट है उसे हमें कैंसिल करना है। कौन से कोएफिशिएंट है, x का कोएफिशिएंट है a1 और यहाँ पर x का कोएफिशिएंट है a2। जो a1 a2 का कॉलम है वो हमें कैंसिल करना है और उसके जगह पर हमें डालना है c1 c2, c1 c2 डालना है a1 a2 की जगह पे जब हम dx सॉल्व करेंगे। c1 c2 और b1 b2 as it is रहेगा यहाँ पे b1 b2। ओके, उसके बाद में देखिए ध्यान में रखना है हमेशा जब dx सॉल्व करेंगे तो x के कोएफिशिएंट बाहर निकाल के उसके जगह पे c1 c2 डालेंगे, मतलब a1 a2 के जगह पे c1 c2 डालेंगे। उसके बाद जब हम dy सॉल्व करेंगे तब जब हम b1 b2 के जगह पे c1 c2 डाल देंगे। तो ये दो बातें ध्यान में रखना है हमें। उसके बाद c1 c2, value of c1 c2 10 and 5 and value of b1 b2 minus four and 3। अब यहाँ पर क्या होगा, 10 into three cross multiplication 10 into three and then minus subtraction क्या करेंगे, minus four into five, minus four into five. Okay, now 10 into three thirty, minus minus plus four five ज़ा ट्वेंटी, क्या हुआ आंसर 50। dx क्या आ गया यहाँ पर, dx equal to 50 and then then dy, dy is equal to what are the coefficients of y, y के कोएफिशिएंट क्या है, b1 b2, b1 b2 निकाल देंगे, a1 a2 as it is रहेगा, a1 a2 as it is रहेगा, b1 b2 के जगह पर यहाँ पे क्या आएगा c1 c2। Okay, then then a1 a2, what is the value of a1 a2, 3 and 4, 3 and 4. What is the value of c1 c2, c1 c2 equal to 10 and 5. Then cross multiplication 3 into 5 minus 10 into 4. What is the answer? What is the answer? Dy equal to 3 5 is a 15 minus 10 4 is a 40, that is equal to minus 25. What is the value of dy? Dy equal to minus 25. And final step, final step by Cramer's rule. Cramer's rule क्या है? Cramer's Rule क्या है कि जब हम x और y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, value of x equal to आएगी dx upon d और वैल्यू ऑफ y आएगी dy upon d। यही है Cramer's Rule. तो दोनों पूरी की पूरी वैल्यू हमारे पास है dx, dx की वैल्यू क्या है, value of dx is 50 upon value of d is 25, 50 upon 25 that is equal to what is the value, 2, x equal to 2। और यहाँ पर value of y similarly dy minus 25 और वैल्यू ऑफ d 25, माइनस होने की वजह से ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, लेकिन minus one. What is the value of y? Minus one. What is the solution then? Solution क्या होगा? सॉल्यूशन होगा x equal to two and y equal to minus one is the solution of given equations. देखिए इतनी आसान थी Cramer's Rule जो है या क्रेमर्स मेथड कह सकते हैं, वो इतनी आसान थी जितनी कि मैं एकदम आसानी से हमें हम ध्यान में रख सकते हैं। तो देखिए अब इसके बाद में हम आ, कुछ एग्जाम्पल और पढ़ेंगे, ध्यान में लेंगे। सेकेंड एग्जाम्पल है x plus two y equal to minus one and two x minus three y equal to twelve. ये भी एग्जाम्पल अभी जो एग्जाम्पल हमने सॉल्व किया उसी प्रकार है, जहां पर पहले तो हम क्या करेंगे, कंपेयरिंग करेंगे a one x plus b one y is equal to c one and a two x plus b two y is equal to c two. इससे कंपेयर करेंगे। देखिए a value of a one, x के आगे कुछ भी नहीं है, मतलब क्या है, वन है। A equal a one equal to one. What is the value of a two, यहाँ पर देखिए two. What is the value of b one, b one equal to two. What is the value of uh, b two, b two equal to minus three. What is the value of c one, c one equal to minus one and c two equal to twelve. यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं, ये देखिए ए वन यहाँ पर, बी वन यहाँ पर, ये सी वन यहाँ देखिए, ए टू ये यहाँ पर, बी टू यहाँ बिल्कुल यहाँ पर माइनस थ्री, सी टू ये यहाँ पर। तो कुछ इस प्रकार हमने a one b one c one और a two b two c two की वैल्यूज हमने फाइंड आउट करके निकाल ली। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमें पहला काम करना है value of d. D equal to what, d equal to a one a two and b one b two. ये हमेशा ध्यान में रखना है। D equal to a one a two पहला कॉलम, बी वन बी टू दूसरा कॉलम। उसके बाद में वैल्यू पुट करेंगे one and two, b one b two, two and minus three. What is the value of determinant, cross multiplication करेंगे वन इंटू माइनस थ्री और उसके सब्ट्रैक्शन क्या करेंगे, two into two, minus two into two, one into minus three minus three, minus two into two four, क्या आ गया आंसर, माइनस सेवन। तो डी इक्वल टू क्या आ गया आंसर, माइनस सेवन। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद क्या फाइंड आउट करना है हमें, उसके बाद फाइंड आउट करना है value of d x. D x में हम क्या लेंगे, डी एक्स में लेंगे c one c two b one b two. उसके बाद उसे कैसे सॉल्व करना है, value of c one c two, value of c one c two is minus one and twelve. कुछ इस प्रकार अगर आपने लिख के ले ली ये वैल्यू तो पुट करने में आसानी हो जाएगी। तो बी वन बी टू क्या है, बी वन बी टू है two and minus three. Then what is the cross multiplication, minus one into minus three, minus one into minus three, then subtraction minus two into twelve, that is equal to minus one into minus three, that is minus minus cancel, three one ज़ा three, minus twelve to ज़ा twenty four, that is equal to twenty one. What is the value of dx? dx equal to 21. And then dy, dy equal to, what is the value of dy? Dy equal to a1 a2 and c1 c2, that is equal to value of a1 a2 c1 c2. What is the value? 1 and 2, c1 c2 minus 1 and 12. Cross multiplication कर लेंगे, 1 into 12, 1 into 12 minus minus 1 into minus 1 into 2, that is equal to 1 into 12, that is 12, minus minus plus 2 ones are 2, that is equal to, then final answer will be dy equal to 12 plus 2 14, dy equal to 14. Then by using Cramer's rule, जो हमारा Cramer's Rule है वो यहाँ पर अप्लाई होगा। Cramer's Rule क्या करेंगे हम, Cramer's Rule यूज करके x equal to dx upon d और y equal to dy upon d। क्या होगा इससे, dx upon d क्या है, dx value of dx is 21, value of d is minus seven, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, माइनस होने की वजह से minus three, x equal to minus three. उसके बाद y, value of y, y equal to dy upon d, value of dy equal to 14 और d equal to minus seven, seven two ज़ा ट्वेल्व, माइनस टू आ जाएगा आंसर, y equal to क्या आ गया माइनस टू। तो सोल्यूशन क्या हुआ अपना, सोल्यूशन क्या हुआ यहाँ पर देखिए, सोल्यूशन है x equal to minus three and y equal to minus two, ये हुआ हमारा सोल्यूशन। ओके, तो ये भी एग्जाम्पल मेरे ख्याल से एकदम इजी था, वो भी आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब उससे भी आगे बढ़ते हैं और एक थोड़ा सा इससे भी थोड़ा सा हार्ड, ज़्यादा हार्ड नहीं, थोड़ा सा हार्ड एग्जाम्पल हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। ये हमारा लास्ट एग्जाम्पल होगा। देन ये एग्जाम्पल है two x plus three y is equal to two and x minus y by two is equal to one by two. मैंने पिछले एक वीडियो में बोला था कि जिस चीज़ का हमें डर लगे उस चीज़ को ख़त्म करना है, पहले तो वही करेंगे हम। यहाँ पर इक्वेशन कौन सा है देखिए, पहला इक्वेशन तो क्या है, हम क्या करेंगे टू एक्स, यहाँ पर देखिए two x plus three y is equal to two, ये तो इक्वेशन नंबर वन दे देंगे। और उसके बाद में दूसरा इक्वेशन कौन सा है, x minus y by two is equal to one by two. इसे मल्टीप्लाई करेंगे। मैंने पिछले वीडियो में एक बोला था कि जो चीज़ हमें जिस चीज़ से डर लगे, यानी डिनोमिनेटर है, इससे ये थोड़ा सा हार्ड लगेगा कुछ बच्चों को, उसे क्या करना है, हमें मिटा देना है। डिनोमिनेटर मतलब डिवाइडेड बाय टू है, उसके अपोजिट करेंगे हम, क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे। क्या हुआ, यहाँ पर कुछ भी नहीं मतलब वन है, two into one two x, Two one ज़ा two, x as it is, ये टू कैंसिल हो गया, minus y as it is, ये two cancel, one as it is. तो ये हुआ हमारा इक्वेशन सेकंड। क्या किया हमने, मल्टीप्लाई बाय टू, ये टू टू कैंसिल हो गए और यहाँ पे कुछ भी नहीं तो टू आ गया यहाँ पे। ओके, देन अब इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करना है हमें। क्या करना है, कंपेयर करना है। Comparing equation one and two with a one x plus b one y is equal to c one and a two x plus b two y is equal to c two. Okay, अब कंपेयर करने के बाद में वैल्यू ऑफ ए वन क्या आएगी, value of a one, a one two three and two, a one equal to two, b one equal to three and c one equal to two. Value of a two, a two equal to two, b two वहाँ पर कुछ भी नहीं है लेकिन माइनस वन, माइनस साइन होने के बावजूद, होने की वजह से minus one, then c two one. ये देखिए कुछ यहाँ पर ये वैल्यूज मैं आपको शो कर देता हूँ एक बार, ये कुछ इस तरीके से। ये देखिए वैल्यू ऑफ ए वन यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट में, वैल्यू ऑफ बी वन यहाँ पर इक्वेशन सेकंड में, और वैल्यू ऑफ सी वन यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट में। ये पूरी की पूरी वैल्यू, तीनों वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में और ये तीनों वैल्यू इक्वेशन सेकंड में हमें देखने को मिलेगी यहाँ पर। तो देखिए तीनों वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद अब हमारा काम क्या है, अब हमारा काम है डी, डी एक्स और डी वाई की वैल्यू फाइंड आउट करना। What is the value of d, what is the value of d, d equal to, d equal to a one, a two, b one, b two. What is the value of a one, a two, b one, b two? A one, a two, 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 b one, b two, three, minus one. अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, two into minus one, two into minus one, minus three into two, three into two. अब क्या होगा उसका, two into minus one minus two, three into two, three two ज़ा सिक्स, माइनस सिक्स, क्या हो गया, माइनस एट हो गया। यहाँ पर वैल्यू ऑफ डी क्या आ गई, माइनस एट। उसके बाद क्या करेंगे, value of d x find out करेंगे। Value of d x, d x equal to what, d x equal to c one c two b one b two. ये हमेशा ध्यान में रखना है, ये हमेशा हमें ध्यान में रखना है कि यहाँ पे डी में क्या लेना है, डी एक्स में क्या लेना है और डी वाई में क्या लेना है। तो यहाँ पर c one c two, c one c two मतलब क्या हुआ, two one, b one b two मतलब three minus one, then cross multiplication के बाद में क्या होगा, two into minus one, that is two into minus one minus three into one. तो two into minus one two and three into one three minus three, sorry minus two minus three, that is equal to minus five. D x, value of d x minus five. Then अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे हम value of d y find out करेंगे। वैल्यू किसकी value, d y, d y equal to क्या होगा, a one a two c one c two, that is equal to A one A two C one C two क्या आएगा, two two, A one A two value two two और C one C two two one, क्या हो गया फिर two into one minus two into two that is equal to two one ज़ा टू, टू टू माइनस टू टू ज़ा फोर, मतलब क्या आ गया answer minus two, D Y क्या आ गया माइनस टू। उसके बाद value of x by Cramer's rule, by Cramer's rule क्या आ गई वैल्यूज, वैल्यू क्या आ गई x equal to d x upon d, y equal to d y upon d. What is the answer? Dx upon d. What is the dx? Dx is minus 8 upon x is uh, upon d is sorry um, dx is minus 5 actually sorry dx is minus 5 and d is minus 8, that is equal to minus minus gets cancelled, 5 by 8 is the answer. Value of x 5 by 8 and value of y, y equal to dy upon d, मतलब minus 2 upon 8, minus 2 upon minus 8, minus minus gets cancelled, 2 1 ज़ा 2, 2 4 ज़ा 8, मतलब वैल्यू ऑफ y क्या आ गई 1 अपॉन 4। और ये हो गया हमारा सॉल्यूशन। क्या आ गया सॉल्यूशन? सॉल्यूशन आ गया x equal to five by eight and y equal to one by four is the solution of given equations. तो इतनी सिंपल थी Cramer's Rule या क्रैमर्स मेथड, तो जो आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट में शेयर की, कमेंट कीजिए, ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही हमारा, हमारे साथ सपोर्ट बनाए रखिए, क्योंकि मैं ऐसे ही अगर आप लोगों का प्यार दिखता गया तो मैं आपके लिए हर रोज़ एक एक नई नई वीडियो लाता रहूँगा और अपने आप में सुधार करता रहूँगा। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। चलिए बाय।